जय गौ माता की। ओम पितृदेवताभ्यो नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको गौ माता का छोटा सा उपाय बता रहा हूं। अमावस्या वाले दिन यह उपाय जरूर करना चाहिए। जो व्यक्ति सच्चे मन और श्रद्धा के साथ में यह उपाय करेगा, निश्चित रूप से आपकी मनोकामना पूरी होगी। बड़ी अमावस्या, मंगलवारी अमावस्या, इस दिन गौ माता को छोटी सी यह चीज जरूर खिलानी चाहिए। ऐसा करने से जरूर मनोकामना आपकी पूरी होगी। भगवान गणेश जी का नाम लेते हुए आप यह उपाय जरूर करें। सर्वप्रथम सुबह उठते ही श्री गणेशाय नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए। जब भी आप दिन की शुरुआत करें उस समय भगवान के नाम से शुरुआत करनी चाहिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो व्यक्ति अच्छे कर्म करता है उसकी जिंदगी में कभी कोई परेशानी या कष्ट नहीं आते। तो जब भी आप दिन की शुरुआत करें तो भगवान के नाम से करनी चाहिए। उसके बाद में आपको सूर्य भगवान को जल अर्पण करना चाहिए। अमावस्या के दिन सूर्य भगवान को जल देने का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति भगवान सूर्य को जल देते हैं उनके जीवन की हर परेशानी, हर कष्ट दूर हो जाते हैं। उसके बाद में करनी है आपको पितरों की पूजा। इस दिन पितरों के नाम से तर्पण करना है, पितरों के नाम से जल देना है और उसके बाद आपको पितरों के नाम से ही पंचग्रास निकालना है, यानी पांच जगह जो आपने पकवान घर में बनाए हैं, पांच जगह पूड़ी निकाल दीजिए और हाथ में जल लेकर के प्रार्थना करिए कि हे पितृदेवता आप इसे जो स्वीकार करें। ऐसा करके उसके ऊपर घुमा दीजिए। पहला अग्नि का, दूसरे गौ का, तीसरा पीपल वृक्ष के नीचे रख के आए, चौथा कौवों का होता है, पांचवा जल का होता है, उसे टंकी पर ऊपर रखते हैं। इस दिन गंगा स्नान का विशेष महत्व होता है, लेकिन आप घर पर ही स्नान करें, थोड़ा सा गंगा जल मिला के जल में आप स्नान करें। इस दिन सफेद वस्तु का दान करना चाहिए। अमावस्या वाले दिन चावल, दूध, इन चीजों का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति इन चीजों को दान करता है उसकी हर परेशानी दूर हो जाती है, हर मुसीबत दूर हो जाती है। इस दिन घर के अंदर हल्दी से स्वास्थ्य चिन्ह भी बनाना चाहिए। ऐसा करने से घर में बरकत आती है और माता लक्ष्मी का घर में स्थिर रूप से वास हो जाता है। ये सब करने के बाद में फिर आपको गौ माता की पूजा करनी है। गौ माता के लिए आपको क्या चीजें खिलानी है? गुड़ और मसूर की दाल, गुड़, मसूर की दाल और पूड़ी, और साथ में ले लें कुछ मीठा जो भी आपने घर में बनाया है। ये चीजें आपको जरूर लेनी है। ये तीन चीजें ले जा करके आपको गौ माता को खिलानी है। चाहे गौशाला दूर हो, लेकिन अमावस्या वाले दिन जरूर आपको जाना है।
यह चीजें गौ माता को खिलाएंगे तो निश्चिंत रूप से आपकी मनोकामना पूरी होगी। साथ में आप फल भी ले सकते हैं, हरी घास भी ले सकते हैं, लेकिन ये चीजें जरूर लेनी है। आपको पुत्र की प्राप्ति, धन की प्राप्ति होगी, हर प्रकार की आ रही परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो अमावस्या वाले दिन गौ माता की पूजा का विशेष महत्व है और गौ माता के लिए ये चीजें जरूर खिलाएं। आपकी मन में जो भी कामना होगी हर कामना पूरी हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है आपको।